Guys, I am here with a new YouTube video on law of evidence. Uh, मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी कि जो हमारा भारतीय साक्ष्य अधिनियम है, जो Evidence Act है, वो है क्या, उसका मतलब क्या होता है और उसका जो कैसे हमारा एंशिएंट जो evidence law है वो डेवलप हुआ, हमारा मतलब uh, किस किस हिस्टोरिकल उसका डेवलपमेंट क्या है, किस किस एरा में वो कैसे कैसे डेवलप हुआ। मैं इसमें आपको बताऊंगी कि वो हिंदू जो हमारा Ancient Hindu period था उसमें कैसा हमारा ये evidence law डेवलप हुआ, Ancient Muslim period में कैसे डेवलप हुआ, देन जो British Period है इसमें कैसे कैसे ये डेवलप होके एक हमारा Indian Evidence Act 1872 force में आया। ठीक है, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। ये देखिए अब क्या है कि हमारी जो सोसाइटी है, हमारी सोसाइटी में ऐसे डायनेमिक चेंज आते जा रहे हैं कि हम we feel to believe the words of mouth, कि लोग कुछ भी बोलते हैं हम बिलीव नहीं कर पाते, बिकॉज हमारे डायनेमिक सोसाइटी में चेंजेस ही ऐसे होते हैं। ठीक है, तो हमें उसके लिए क्या चाहिए होता है, कुछ रिटर्न या डॉक्यूमेंट स्टेटमेंट चाहिए होता है कि ताकि हम उस फैक्ट पे, उस फैक्ट एंड इशू या जो भी डिस्प्यूटेड फैक्ट है, है ना, या रेलिवेंट फैक्ट है, तो हम उस पर बिलीव कर सकें। तो उसके लिए हमें क्या चाहिए होता है, रिटर्न डॉक या फिर Documentary Evidence चाहिए होता है। ठीक है, जो Evidence है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है establish for establishing the occurrence of event, कि कोई भी इवेंट ऑकर हुआ तो उसको एस्टेब्लिश होने में uh, uh, कैसे कैसे वो एस्टेब्लिश हुआ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ए ने बी का मर्डर किया, तो अब कैसे कैसे मर्डर किया, कहाँ जाके मर्डर किया, किस चीज़ से मर्डर किया, तो ये जो ऑकरेंस हो रहे हैं इवेंट, इन सबको डिटरमाइन करने में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाती है हमारी Indian Evidence Act. ठीक है, ये जो हमारे law of evidence है ये किस पे बेस है, एक रीजनिंग और लॉजिक पे बेस है। ये एक बिना हमारे पास, अगर हमारे पास कोई प्रॉपर पीस ऑफ Evidence नहीं है तो हम केस के मेरिट को डिसाइड ही नहीं कर पाएंगे एक कोर्ट ऑफ law में। So it is essential that we need evidence for the proper implementation of justice. ठीक है, अब uh, मैं आपको बताती हूँ कि Evidence का मतलब क्या होता है। जब भी हम वर्ड सुनते हैं Evidence, तो फर्स्ट वर्ड जो होता है वो Evidence का जो वर्ड है वो किससे एसोसिएट करता है, प्रूफ से। ठीक है, देयरफॉर जो वर्ड Evidence है किससे ड्राइव हुआ है, वो एक लैटिन वर्ड है EVIDEARI, उससे ड्राइव हुआ है। उसका मतलब होता है टू डिस्कवर, टू क्लियरली और टू असर्टेन, कि कोई भी चीज़ हमें अच्छे से डिस्कवर करनी है, असर्टेन करनी है, ढूंढना है, उसका प्रूफ हमें चाहिए, उसको बोलते हैं Evidence, जो कि इस EVIDEARI वर्ड से डिस्क्राइब हुआ है। बहुत सारे जूरिस्ट हैं हमारे एंशिएंट जिनने Evidence को डिफाइन किया गया। फॉर एग्जांपल एक ब्लैकस्टोन नाम के जूरिस्ट थे, उनने बताया गया कि जो Evidence है ये मोस्टली क्या सिग्निफाइज करता है, क्या डेमोन्स्ट्रेट करता है, ये एक ट्रांसपेरेंसी इंक्रीज करता है, और जो सच है और सच जो सच जो फैक्ट्स है ना, उस फैक्ट्स के बीच एक ट्रांसपेरेंसी बनाता है कि ये ये तथ्य जो है ये सही है या गलत। जैसे ए ने बी को मारा तो ये सही है या गलत है, ए ने बी को मारा या नहीं मारा। For this, for determining this things we need proof, we need evidence. तो Evidence इन, अगर हमारे पास Evidence होगा तो मारा या नहीं मारा, इसके बीच में जो ट्रांसपेरेंसी हो जाएगी हमारे पास। ठीक है, और बहुत सारे जजेस थे जिन्हें अपना अपना व्यू दिया है, ठीक है। अब Evidence हम बता सकते हैं Evidence में क्या क्या इंक्लूड होता है। तो हमारा जो indian evidence है उसके अकॉर्डिंग Evidence में क्या आ जाएगा, आ, आ, सारे ऐसे स्टेटमेंट जो कोर्ट परमिट करता है कि आप उस, उसके सामने लाओ, या विटनेसेस जो कोर्ट के सामने बोलते हैं कि इसने ऐसा किया, या जो साक्षी जिनने देखा, जो आई Witness है या ही जो भी विटनेसेस हैं, आई Witness वगैरह या डायरेक्ट विटनेसेस है ना, तो उनका जो भी स्टेटमेंट है वो सारा हम स्टेटमेंट के रूप में ला सकते हैं, ठीक है। और सारे डॉक्यूमेंट, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स वगैरह भी हम जो Documentary Evidence है ये सब पेश कर सकते हैं। अब ये तो था इंट्रोडक्शन थोड़ा सा Evidence Act का। अब मैं बताती हूँ कि जो Evidence Act है उसका background क्या था, historical background क्या था, कैसे कैसे वो इवॉल्व हुआ था। तो जो हमारा indian evidence Act है ये थ्री periods में इवॉल्व हुआ है। एक Ancient period में, एक एंशिएंट मतलब हिंदू पीरियड में, सेकंड Ancient muslim period में, थर्ड ब्रिटिश एरा में। तो Ancient hindu period में क्या होता था कि आ, वो हमारा धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग चलता था, जिसमें तीन तरह की ऑर्डील्स थी। पहला बताता था कि हमें लेख्य, दूसरा था साक्षी, तीसरा BUKHTHI। लेख्य मतलब होता था रिटर्न फॉर्म, हमें जो भी Evidence चाहिए वो डॉक्यूमेंट या रिटर्न फॉर्म में होना चाहिए। दूसरा साक्षी, साक्षी मीन्स Witness, कि जिसने देखा है घटना, है ना, या जिसने अपने कोई भी सेंस ऑर्गन्स के थ्रू उसने फील की है वो चीज़, परसीव की है, तो आके वो कोर्ट में बताता है, तो वो हो गया साक्षी। तीसरा हो गया BUKHTHI। BUKHTHI मीन्स Possession, ये कोई चीज़ किसी के Possession में है मीन्स वो उसकी चीज़ है। तो ये तीन चीज़ हम रिकॉग्नाइज करते थे Ancient hindu period में। तीन तो ये वो रिकॉग्नाइज करते थे चीज़ें, और दो ऑर्डियल्स थे, आ, मतलब दो प्रूफ थे। फॉर एग्जाम्पल पहला था डिवाइन प्रूफ, सेकंड था ह्यूमन प्रूफ, जो हमारे Ancient hindu period में लगता था। डिवाइन प्रूफ मतलब कि जैसे अग्नि परीक्षा, ठीक है, मतलब चार तरह की डिवाइन प्रूफ में परीक्षा होती थी, जैसे कि अब हमारी अग्नि परीक्षा वगैरह हो गई है ना, या पानी की परीक्षा हो गई। तो न्याय करने के लिए ये चीज़ें मतलब बहुत हमारे एंशिएंट उसमें मानी जाती थी, ठीक है। और ये तो हो गया हिंदू का, ठीक है। सेकंड बताया जाता था ह्यूमन प्रूफ। ह्यूमन प्रूफ में मतलब कि जैसे कोई रिटर्न डॉक्यूमेंट हो गया या किसी ने अपना स्टेटमेंट दे दिया, तो वो ह्यूमन, जो ह्यूमन दे सकते हैं। और डिवाइन वो जो दैवीय जो टेस्टिमोनी होती है, दैवी परीक्षा, वो जैसे कि अग्नि विष, ठीक है, या डूबने की, ठीक है, जैसे ये सारी जो परीक्षाएँ होती हैं ये डिवाइन टेस्टिमोनी होती है, डिवाइन परीक्षा जिसको हम बोलते हैं, ठीक है। तो ये तो हमारा Ancient hindu law के बारे में। अब हम बताते हैं आपको Ancient muslim period के बारे में कि उसमें evidence law कैसे कैसे इवॉल्व हुआ। तो एक अब्दुल रहीम थे जिनकी जो बुक थी MUSLIM JURISPRUDENCE, उसमें दो टाइप के Evidence बताए गए, पहला Documentary Evidence, दूसरा oral Evidence। Documentary Evidence as we all know कि वो डॉक्यूमेंट एंड रिटन फॉर्म में होता है। ओरल Evidence जो डायरेक्ट Evidence जिसको बोला जाता है, जो खुद Witness आके कोर्ट में बताता है या, ठीक है। और जब मुस्लिम रूलर्स जब उस समय थे, तो जब वहाँ पे नॉन मुस्लिम भी थे, जब मुस्लिम रूलर हमारे देश में शासन करते थे, तब वहाँ पे कुछ नॉन मुस्लिम थे जो हिंदू वगैरह ये सब इंक्लूड थे। तो वहाँ पे जो जैसे civil डिस्प्यूट हुआ, जैसे प्रॉपर्टी का, मैरिज का, तो वो हिंदू के, वो, मतलब हिंदू है जो मुस्लिम है उनके पर्सनल law के law अप्लाई होता था वहाँ पे। और अगर कोई criminal चीज़ ब्रीच है, इस्लामिक law का ब्रीच किया है criminal तरीके से, तो वो डी उसमें वो इस्लामिक law से डील होता था, ठीक है। तो उन सब पर इस्लामिक law स्ट्रिक्टली एप्लीकेबल होता था। एक हनाफी law जो था मोमडन में, वहाँ पे भी तीन तरह के Evidence बताए गए थे। पहला था टोवातुर, सेकंड इहाद, तीसरा इकरार। टोवातुर में क्या होता था, ये फुली कोलाबोरेटिव Evidence होता था। कोलाबोरेटिव मतलब कि एक तरह का असिस्ट करने वाला है, supportable evidence. For example B ने ए को गोली मार के हत्या की, तो किस किस ने देख लिया था, सी डी ई ने। तो सी डी ई कोर्ट में आके बता सकते हैं हाँ इसने हत्या की, तो कोलाबोरेट करना है फैक्ट्स को C D E, so that is collaborative evidence. ये तो था तो टोवाटोर। उसके बाद अगर हम पढ़ते हैं सेकंड क्या है, इहाद है। इहाद में क्या होता था, ये एक सिंगल इंडिविजुअल की स्टेटमेंट, उसका बयान, टेस्टिमनी होती थी। चाहे या तो उसमें एडमिशन होता था या कन्फेशन होता था। एडमिशन ऑफ लाइबिलिटी होती थी, वो अपनी लाइबिलिटी को कि हाँ ये चीज़ मैंने की थी, वो कन वो एडमिशन करता था कि ये चीज़ हुई थी, ये चीज़ हुई थी। और कन्फेशन ऑफ गिल्ट मतलब कि उसने अपराध ही किया, उसका वो कन्फेशन करता था। तो ये हनाफी law में रिकॉग्नाइज था। अब British Period की अगर हम बात करें तो तीन वहाँ पे प्रेसिडेंसी टाउन्स थे पहले हमारे, मद्रास, बॉम्बे और कलकत्ता, ठीक है। ये प्रेसिडेंसी टाउन्स में माना, इनका नाम तो प्रेसिडेंसी टाउन्स उनको बोला जाता था, और इनके बाहर के जो भी इलाके थे उनको मॉफिसल एरिया हम बोलते थे, ठीक है। अब जो रॉयल चार्टर जब पहले इशू होता था, वहाँ के किंग या क्वीन जो है ब्रिटिश इंडिया में इशू करते थे। इसके द्वारा जो संस्था है कोई भी, उसको राइट मिल जाता था कोई सिटी एस्टेब्लिश करने का, कोई बिजनेस एस्टेब्लिश करने का, ठीक है। तो प्रेसिडेंसी टाउन्स में English rule of law applicable था, और जो मुफस्सिल law है उन पर English rule of law applicable नहीं था। तो जजेस अपने विल द्वारा, या तो उनको उनका मर्जी थी कि Evidence को एक्सेप्ट करें या डिनाई करें, उनके ऊपर था, ठीक है। तो ये आ, मतलब प्रॉपर कोई law वहाँ पे Evidence एप्लीकेबल नहीं था, तो बहुत कॉम्प्लेक्सिटीज आने लगी। तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने सोचा कि हम law of evidence का एक रिटर्न फॉर्म क्वालिफाई करते हैं। तो पहले इसका एक फर्स्ट अटैम्प्ट उठाया गया 1835 में। 1835 से 1853 तक ग्यारह law बनाए गए, ठीक है। लेकिन वो क्या थे कि सभी इनसफिशियंट रहे, तो इसलिए फिर 1868 में एक कमीशन बनाया गया, संस्था स्थापित की गई, ठीक है, जिसका चेयरमैन कौन बनाया, सर हेनरी जेम्स को बनाया गया। तो उनने जो ड्राफ्ट बनाया था, है ना, लेकिन उनकी जो कमेटी ने, लेकिन वो अनसुटेबल था हमारे इंडियन के कंडीशंस को देख के। तो 1870 70 में एक law of evidence को कोडिफाई करने का काम किसको दिया गया, सर जेम्स फिट जेम्स स्टीफन को दिया गया। जो जेम्स फिट स्टीफन ने जो ड्राफ्ट बनाया था वो उसने हाई कोर्ट और बार को भेजा उनके ओपिनियन के लिए, तो उन सबके ओपिनियन पॉजिटिव आए। फिर एक सितंबर 1872 को हमारा इनेक्ट हो गया Indian Evidence Act, ठीक है। इंडिपेंडेंस से पहले जो ब्रिटिश इंडिया में 600 प्रिंसली स्टेट्स थे, है ना, प्रिंसली स्टेट मतलब जहाँ पे रूलर्स वगैरह रहते थे, तो वहाँ पे कोई ऐसा प्रॉपर सिस्टम था नहीं, तो वहाँ पे हमारा ये ये क्या मतलब इन प्रिंसली स्टेट्स में हमारा indian evidence law लागू नहीं होता था, लेकिन जब भारत भारत जो हमारा आज़ाद हुआ 1847 में, 15 अगस्त 1847 में, तो ये जो छोटे छोटे प्रिंसली स्टेट्स थे ना 600, ये सब मर्ज हुए यूनियन ऑफ इंडिया के साथ। मर्ज होने के बाद एक इनके ऊपर सारे हमारे इंडिया में जितने सब्सटेंटिव और प्रोसीजर लॉ थे वो एस्टेब्लिश मतलब इन पर अप्लाई होने लगे, ठीक है। 15 अगस्त 1947 के बाद 1872 का जो हमारा एविडेंस।